आज मैं एक प्लेन गॉर्जियस रेड ड्रेस के ऊपर पेंटिंग करने वाली हूँ।
हेलो एवरीवन, मैं हूँ Rimi. अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छे लगे तो लाइक ज़रूर करें और चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करें।
तो सबसे पहले ड्रेस के नीचे आप इस तरीके की कार्डबोर्ड यूज़ कर सकते हैं। मैंने बहुत बार इसको यूज़ कर चुकी हूँ। तो और नहीं तो कपड़ा अगर बहुत ज़्यादा पतला टाइप का है ना तो आप फ्रेम का यूज़ ज़रूर करें, नहीं तो बैक साइड पे कलर बहुत ज़्यादा आ जाएगी। और कलर के लिए ये है फेविक्रिल के एक्रेलिक कलर, आप कोई भी ब्रांड की कलर यूज़ कर सकते हैं। ये है बड़ी <laughs> डब्बे वाली, ये मैंने ऑनलाइन ली थी। और ये छोटी छोटी जो है ना ये मार्केट में बहुत ईजिली आपको मिल जाएगी। कोई भी लोकल स्टेशनरी शॉप पे आप एक बार ढूंढ लेना और कोई भी ब्रांड का भी आप यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहले आप मार्क कर लीजिए, एकदम लाइट करके मार्क करें ताकि बाद में पेंसिल की जो मार्क है ना वो ना रहे। और आ, अगर आपको स्टेशनरी शॉप पे नहीं भी मिलती है ना कलर तो आप ऑनलाइन भी ले सकते हैं, बट स्टेशनरी शॉप में ये बहुत सारे शेड में आपको मिल जाएगी कलर्स। और इसमें आपको कुछ भी मिक्स करने की ज़रूरत नहीं है, बस आप रिसेंट डेट की कलर ले लेना, तो कुछ भी मिक्स करने की ज़रूरत नहीं है, आप डायरेक्ट कलर यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर मैं वाइट कलर यूज़ कर रही हूँ। मैं एक्चुअली ड्रेस के ऊपर बहुत ज़्यादा कलर यूज़ नहीं करने वाली हूँ और मैं करती भी नहीं हूँ, बहुत ही कम, मैंने बहुत ज़्यादा कलर यूज़ करती हूँ ताकि जो सब I mean paint कर सके। I mean बहुत ज़्यादा कलर दिखाऊंगी तो क्या होगा, आ, सारे शेड सबके पास नहीं होता है, तो ये एकदम सिंपल सा कुछ कुछ I mean colour दिखाऊंगी तो सब जैसे आसानी से कर सकते हैं। और रेड के और रेड के ऊपर वाइट कलर आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा अच्छा लग रहा है। तो मैंने यहाँ पर जो गैप है ना, तो ये गैप के दोनों साइड पे हमें करना है। देखिए मैं एक बार करके आपको दिखा देती हूँ। तो ये चाहे तो ये जो डिज़ाइन है ना, आप चाहे तो पहले पेंसिल से आउटलाइन करके बना सकते हैं, बट मैंने कोई आउटलाइन नहीं किया है क्योंकि ये डिज़ाइन उतना टफ नहीं है इसलिए। बट अगर आप नए नए ट्राई करते हैं तो आ, आपको लगता होगा कि नया है, I mean पहली पहली बार है, अगर एक दो इधर उधर हो जाए तो आप ऑब्वियसली आप पेंसिल से पहले आउटलाइन कर लीजिए, उसके बाद ही इसके ऊपर कलर करें। और ब्रश में कलर एक बार में बहुत ज़्यादा कलर लेके मत करें, बस थोड़ी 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 कलर लीजिए और कलर कर सकते हैं। और एक बार में अगर आपकी मनपसंद के शेड ना आए तो आप दोबारा उसको डबल कोट भी कर सकते हैं, क्योंकि ये फेविक्रिल की जो कलर है ना अभी बहुत ज़्यादा पतली हो गई, स्पेशली वाइट कलर, पता नहीं क्यों मुझे ऐसा लगता है बहुत ज़्यादा पतली टाइप की हो गई है। और ब्रश के लिए मैं यहाँ पर राउंड ब्रश यूज़ कर रही हूँ, दो नंबर की राउंड ब्रश। आप इससे भी ब्रॉड टाइप की डिज़ाइन चाहते हैं ना तो आप चार नंबर या छः नंबर की राउंड ब्रश भी यूज़ कर सकते हैं। तो अब मैं फ्लैट ब्रश यूज़ कर रही हूँ इस तरीके से, आप देख सकते हैं ये डायमंड शेप कितनी आसानी से हो जाती है। बस अब ब्रश को इस तरीके से पकड़ के आपको करना है, बहुत आसान है, बस आपको ट्रिक आपको समझना है, इस तरीके से आपको करना है। और यहाँ पर भी मैं वाइट कलर यूज़ कर रही हूँ, बट आप कोई दूसरा कलर भी यूज़ कर सकते हैं।
और इस टाइप के बहुत सारे डिज़ाइन आपको मेरी चैनल पे मिल जाएगी, आप एक बार चैनल पे ज़रूर जाके चेक कर लेना। बेडशीट के ऊपर, साड़ी के ऊपर भी काफ़ी सारे डिज़ाइन हैं। और इसको ना आप वॉश भी कर सकते हैं, क्योंकि सबको डर लगता है ना कि इतने मेहनत से पेंट करूँ और बाद में वॉश के बाद अगर एक बार में ही उतर जाए तो इतना मेहनत का क्या फ़ायदा। ऐसा कुछ नहीं होता है। आप पेंटिंग के बाद आप ट्वेंटी फोर आवर्स के लिए ड्रेस को ऐसे रख दीजिए, उसके बाद बैक साइड पे एक बार प्रेस कर लेना और आपको कुछ नहीं करना है। जब भी आपको वॉश करना है आप इसको हमेशा हाथ से वॉश करें, कोई भी डिटर्जेंट के साथ या फिर इजी या फिर शैम्पू के साथ। और जब भी आपको प्रेस करना है ना तो इसके बैक साइड पे करें, ड्रेस के ऊपर नहीं। तो अब ये जो गैप है ना, यहाँ पर हमें इस टाइप के इक्कत के जो डिज़ाइन है ना उस टाइप के हमें फ्लावर बनानी है। ये ऑप्शनल है, अगर आपको लगता है कि ये बहुत ज़्यादा हो जाएगी तो आप स्किप भी कर सकते हैं, बट आप करेंगे तो और भी ज़्यादा अच्छा लगेगा। तो सबकी पसंद अलग अलग होती है, तो मुझे ये अच्छा लग रहा है और बहुत ज़्यादा भी नहीं लग रहा है क्योंकि मैंने वाइट कलर ही यूज़ किया है। बहुत ज़्यादा कलर यूज़ करती तो बहुत बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा लगता, तो इसलिए मैंने वाइट कलर ही यूज़ किया है। बट इसके अंदर में मैं यूज़ करने वाली हूँ टील ब्लू कलर यूज़ करने वाली हूँ इसके अंदर। देखिए कितना ज़्यादा आसान है, ऊपर में थोड़ी सी हल्की टाइप की शेड होगा। ये देखिए अब इसके अंदर ये ड्राई होने के बाद ही आपको करना है, ये डॉट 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 करना है आपको, बट वाइट ड्राई होने दीजिए उसके बाद करें। আর বাঙালি হলে কিন্তু বাংলায় অবশ্যই কমেন্ট করো। আর সবাইকে শুভ বিজয়া জানাই, শুভ বিজয়ের প্রীতি শুভেচ্ছা, অনেক অনেক আন্তরিক ভালোবাসা। সবাই খুব ভালো থেকো। तो ये देखिए मैंने कंप्लीट कर लिया है। अब इसके अंदर भी टील ब्लू कलर में यूज़ कर रही हूँ। Thank you so much for watching this video. इसको ज़रूर ट्राई करें, कमेंट सेक्शन पे बताना आपको इस डिज़ाइन कैसी लगी। Thank you so much for watching. Have a very very good day. Take care. Bye bye.